Hello friends, welcome to learn geography. आज हम लोग climatology का एक इम्पॉर्टेंट चैप्टर windcirculation पढ़ेंगे, यानी कि windcirculation system क्या होता है और ये कैसे डेवलप होता है। <clears throat> Windcirculation system पढ़ने के लिए हम सबसे पहले pressuregradient यानी कि दाब प्रवणता को समझेंगे। यहाँ पर जो मैंने फिगर बनाया है इसे समझते हैं। सबसे पहले ये है मिली बार, दस सौ अठारह मिली बार से लेकर दस सौ आठ मिली बार यहाँ पर डिनोट किया गया है, जो ये बताता है कि किसी भी दो स्थान के बीच दो प्रेशर का, एटमॉस्फेरिक प्रेशर का डिफरेंस होता है, उसी को दाब प्रवणता या फिर pressuregradient कहा जाता है। pressuregradient को Barometricslope भी कहते हैं। हवा जो होती है, जो विंड होता है, वो उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ चलती है, क्योंकि निम्न वायुदाब के कारण, लो प्रेशर के कारण हवा हल्की होकर ऊपर उठ जाती है और नीचे का जो स्थान होता है वो खाली हो जाता है। तो उस खाली स्थान को भरने के लिए उच्च वायुदाब की भारी हवा नीचे बैठकर उस जगह को फील करती है, जिससे एक तरह का windcirculation system डेवलप हो जाता है। हवा का जो डायरेक्शन होता है, ये जो winddirection है, वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ होता है, लेकिन ये जो डायरेक्शन होता है वो सीधा नहीं होके बल्कि उसमें कुछ deflection पैदा हो जाता है। इस deflection का जो रीज़न होता है वो हमारे अर्थ का अपने एक्सिस पर रोटेशन करना होता है। अर्थ जो है हमारा वो अपने एक्सिस पर 24 आवर में एक रोटेशन पूरा करती है। उस रोटेशन को करने की वजह से एक deflection force पैदा होता है। उस deflection force को जी जी कोरियोलिस नाम के एक स्कॉलर ने सबसे पहले समझा था, इसलिए इस deflection force को coriolisforce भी कहते हैं। coriolisforce ये बताता है कि हवा उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ चलने के बजाय अपने स्थान से कुछ विक्षेपित हो जाती है, डिफ्लेक्टेड हो जाती है और दाईं या बाईं तरफ घूम जाती है। इस coriolisforce के बेसिस पर फेरेल नाम के एक स्कॉलर ने एक ferrelslaw डेवलप किया। ferrelslaw को समझने से पहले हम यहाँ पर फिगर को समझते हैं। फिगर नंबर टू में क्या है, ये सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट है और ये है सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट और यह है इक्वेटोरियल लो प्रेशर। हमने बताया है कि हाई प्रेशर बेल्ट से हवा हमेशा लो प्रेशर की तरफ चलती है, तो सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर की हवा लो प्रेशर की तरफ आती है, लेकिन पृथ्वी के जो घूर्णन है यानी अपने एक्सिस पे रोटेशन है, उसके कारण हवा सीधे नहीं आके अपने उत्तरी गोलार्ध की हवा दाईं तरफ मुड़ जाती है। तो अपने उत्तरी गोलार्ध की हवा दाईं तरफ मूव करती है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध की हवा अपनी बाईं तरफ मूव कर जाती है। फेरेल ने इसी पर अपना रूल बनाया। फेरेल का लॉ क्या कहता है कि जब किस, जिस डायरेक्शन से हवा आ रही है उसकी तरफ अगर आपका पीठ हो, यानी मेरे पीठ के डायरेक्शन से हवा आ रही है, तो उत्तरी गोलार्ध की हवा जो है वो दाईं तरफ मुड़ जाती है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध की हवा अपनी बाईं तरफ मुड़ जाती है। उत्तरी गोलार्ध की हवा दाईं तरफ मुड़ती है और दक्षिणी गोलार्ध की हवा अपने बाएं तरफ मुड़ जाती है। इसी को फेरेल का लॉ कहते हैं। <clears throat> फेरेल के लॉ के बेसिस पर ही बाइस वैलेट ने एक नया एक लॉ डेवलप किया जिसे बाइस वैलेट लॉ कहते हैं। बाइस वैलेट लॉ क्या कहता है कि जिस डायरेक्शन से हवा आ रही है, अगर आपका फेस उसकी तरफ हो, जिस डायरेक्शन से हवा आ रही है उस, अगर आपका फेस उसकी तरफ होता है तो उत्तरी गोलार्ध में आपके बाएं हाथ की तरफ लो प्रेशर होता है और दक्षिणी गोलार्ध में आपके दाएं हाथ की तरफ लो प्रेशर होता है। इसी को बाइस वैलेट लॉ कहते हैं। <clears throat> ये जो deflection force होता है इसका इफेक्ट अर्थ के equator को छोड़ के सभी जगह सभी पार्ट पर होता है। सिर्फ equator ऐसा पार्ट है जहाँ पर coriolisforce या deflection force काम नहीं करता है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो इसमें कई इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, जैसे pressuregradient किसे कहते हैं या फिर Barometricslope क्या होता है। क्वेश्चन ये भी आते हैं कि coriolisforce किसे कहते हैं या फिर deflection force का दूसरा नाम क्या है। क्वेश्चन ये भी आता है कि फेरेल का लॉ क्या बताता है और बाइस वैलेट नियम क्या बताता है। क्वेश्चन ये भी पूछे जाते हैं exam में कि अर्थ पर ऐसा कौन सी जगह है, पूरे अर्थ पर ऐसी कौन सी जगह है जहां पर deflection force काम नहीं करता है, या फिर क्या वो equator है जहां पर deflection force ज़ीरो होता है। I hope कि आपको windcirculation system समझ में आ गया होगा कि किस तरह से windcirculation system develop होता है। जब हाई प्रेशर की हवा लो प्रेशर की तरफ क्यों चलती है, क्योंकि लो प्रेशर होने की वजह से हवा हल्की होकर ऊपर उठ जाती है, तो हाई प्रेशर की हवा उस जगह को फील करने के लिए दौड़ती है। इस तरह विंड का एक सर्कुलेशन सिस्टम डेवलप हो जाता है। तो आज का वीडियो हम लोग यहीं पर कंप्लीट करते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।